Welcome to my channel friends. जैसा कि आप देख रहे हैं, मेरे पास कई सारे बोर्ड पड़े हुए हैं Audio Amplifier के, और ये सारे Class D के बोर्ड हैं और सभी में T P A three double one six D two I C लगी हुई है। आप जानते हैं कि आईसी Class D Amplifiers में सबसे पॉपुलर है और इस आईसी के कई सारे बोर्ड के रिव्यूज और साउंड टेस्टिंग वगैरह मैं अपने चैनल पर दिखा चुका हूं। इसमें से एक ये वाला बोर्ड है जिसका अभी तक मैंने रिव्यू नहीं किया है, इसका रिव्यू भी मैं कर दूंगा अगर आप चाहेंगे तो। T P A three double one six D two सबसे पॉपुलर Class D की आईसी है, इसलिए मार्केट में इसके बहुत सारे वैरायटी के बोर्ड्स अवेलेबल हैं। लेकिन अब कंफ्यूजन यही क्रिएट होता है कि इतने सारे बोर्ड्स हैं तो हमें कौन सा बोर्ड लेना चाहिए। इसी क्वेश्चन के रिप्लाई के लिए मैं ये वीडियो लेके आया हूँ। आप मेरे पुराने वीडियोस देखेंगे स्पेशली इस बोर्ड का, तो आपको पता चल जाएगा कि आईसी किस तरीके से काम करती है और इसका परफॉर्मेंस किस तरीके का है। लेकिन फिर भी शॉर्ट में टेक्सास इंस्ट्रूमेंट ने इस आईसी को बनाया है T P A three double one six D two. Fifty watt के दो चैनल्स इसमें होते हैं जो कि ऑलरेडी ब्रिज मोड में होते हैं, लेकिन इन चैनल्स को हम फिर से पैरेलल मोड में करके हंड्रेड वाट की पावर ले सकते हैं। Class D की आईसी है, नाइन्टी परसेंट इसकी एफिशिएंसी है, मैक्सिमम वर्किंग voltage twenty four volt है इसकी। हंड्रेड वाट की कंप्लीट आउटपुट ये तब देती है जब हम इसको इक्कीस वोल्ट की सप्लाई पर पीबीटीएल मोड में टू ओम के लोड पर चलाते हैं। आईसी का एक छोटा सा इंट्रो मैंने आपको दे दिया ताकि जब हम आगे बात करें तो आपको चीज़ें अच्छे से समझ में आए। इस बोर्ड को तो आप अच्छे तरीके से पहचानते होंगे। ये फर्स्ट बोर्ड था इस आईसी का जो कि इंडिया में आया था। बहुत ज़्यादा इस बोर्ड की सेल हुई थी। आज भी ये बोर्ड कई लोग यूज़ कर रहे होंगे और आज भी ये बोर्ड मार्केट में अवेलेबल है। वैसे तो इस आईसी के महंगे बोर्ड आया करते थे इसके पहले भी, लेकिन बजट में ये पहला बोर्ड आया था जो, जो कि एट हंड्रेड रुपीज़ से लेके थाउजेंड रुपीज़ तक की रेंज में था। और सच कहा जाए तो Class D Amplifier को, specially T P A three double one six amplifier को इंडिया में पॉपुलर करने में इस Amplifier का बहुत बड़ा रोल है, क्योंकि ये बड़ा बजट फ्रेंडली था और उस टाइम सुनने में बड़ा अट्रैक्टिव लगता था कि इतने छोटे बोर्ड में ओवरऑल टू हंड्रेड वाट की पावर मिलती है। इस बोर्ड की ऑडियो क्वालिटी तो वैसे अच्छी थी, लेकिन because new new implementation था आईसी का और डिजाइनर को अच्छे तरीके से समझ में नहीं आ पाया, तो कुछ इसमें कमियां थी। उसमें से एक सबसे बड़ी कमी थी कि इसका आउटपुट इंडक्टर बहुत हीट होता था। ऐसा इसलिए हुआ था क्योंकि वो प्रॉपरली डिजाइन नहीं कर पाए थे, जिस वैल्यू का इंडक्टर लगाना चाहिए था उस वैल्यू का इंडक्टर नहीं लगा पाए थे। और कई बार ऐसा भी होता है कि डेटा शीट में चीज़ें दी गई होती हैं, लेकिन जब हम प्रैक्टिकली उनको करते हैं तो डिफिकल्टीज आती है और हमको अपने हिसाब से वैल्यू डिसाइड करनी पड़ती है। तो ओवरऑल ये बोर्ड बहुत अच्छा था, लेकिन ये बेसिक बोर्ड था, बस इसमें टू पॉइंट वन का कॉन्फ़िगरेशन था, एक स्पीकर वॉल्यूम था, एक बेस वॉल्यूम था और एक सैटेलाइट वॉल्यूम था। बाकी कनेक्टिविटी वगैरह इसमें कोई एक्स्ट्रा नहीं थी। और अगर आपको एडिशनल कनेक्टिविटी नहीं चाहिए, कोई ब्लूटूथ वगैरह नहीं चाहिए, पेन ड्राइव नहीं चाहिए, मुझे पता नहीं है कि इसकी कॉइल हीटिंग की प्रॉब्लम अभी सॉल्व हुई है या नहीं हुई है नए वर्जन्स में, दूसरे वैल्यू की कॉइल्स इसमें डालकर इसकी प्रॉब्लम को सॉल्व किया जा सकता है। अगर आपने ये बोर्ड लिया है जिसकी कॉइल्स हीट नहीं होती है नए वर्जन का, तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइएगा। बेसिक काम के लिए अगर आप इस Amplifier को लेना चाहते हैं तो ये बोर्ड अभी भी काफ़ी अच्छा है, आप इसे खरीद सकते हैं। इसका एक बहुत डिटेल वीडियो मैंने बनाया था, उस वीडियो को आप जाके देख सकते हैं कि क्या-क्या अपग्रेडेशन मैंने इस बोर्ड में आपको बताए थे। इसके बाद ये ब्लू कलर का बोर्ड बहुत पॉपुलर हुआ था। तीन चार साल पहले ये बोर्ड काफ़ी कॉस्टली हुआ करता था और शायद इसकी कॉस्ट अभी भी ज़्यादा है, लेकिन इसकी क्वालिटी बहुत ही अच्छी थी in comparison to first board. Controls वगैरह भी ज़्यादा थे इसमें, कॉइल की हीटिंग की प्रॉब्लम भी नहीं थी, शील्डेड कॉइल्स इसमें यूज़ की गई थी। बिकॉज इस बोर्ड को मैंने कभी रिव्यू नहीं किया है तो इसकी एक्चुअल ऑडियो क्वालिटी के बारे में मैं कुछ नहीं कह सकता, लेकिन जो भी मैंने रीड किया है इससे मुझे पता चला है कि काफ़ी सेटिस्फैक्ट्री ये बोर्ड काम करता था। इसके बाद एक ये बोर्ड आया था X H M five four three, इसका भी रिव्यू मेरे चैनल पर है। इनिशियली इस बोर्ड को लोगों ने एडवर्टाइज किया था कि 120 प्लस 120 वाट का है और 700-800 रुपये का ये बोर्ड था, लेकिन जब इस बोर्ड को हमने ओपन किया तो पता चला कि इसमें T P A three double one six की सिर्फ एक आई सी यूज़ की गई है, जो कि आपको 50 प्लस 50 वाट का आउटपुट देती है। इस तरीके से 120 प्लस 120 क्लेम बोगस हो गया, लेकिन ओवरऑल ये बोर्ड ठीक था और काफ़ी अच्छे तरीके से काम करता था। एक ये बोर्ड है जो कि बहुत जल्दी आया है और इसे इंक्वेशन ने डेवलप किया है। इस बोर्ड की खासियत ये है कि मेजरली ये इंडिया में बना हुआ है। बहुत लोगों को इन बोर्ड्स पे प्रॉब्लम होती है कि ये फॉरेन मेक बोर्ड है तो हम इनका प्रमोशन क्यों कर रहे हैं, हम क्यों इनको लें। इंडिया में मैन्युफैक्चरिंग और पार्ट प्रोक्योरमेंट की लिमिटेशंस हैं, इसकी वजह से कोई ये सोचे कि रातों रात हम इंडिया में मैन्युफैक्चरिंग कंप्लीट करने लगेंगे तो ये पॉसिबल नहीं है। जैसे कि इसी बोर्ड को लिया जाए, इसमें कुछ असेंबलिंग बाहर की है, कुछ असेंबलिंग इंडिया की है। कुल मिलाकर चीज़ें ऐसे ही डेवलप होती हैं। पहले आप इनिशियल काम करेंगे, उसको देख के और मैन्युफैक्चरर आएंगे, उसके बाद और लोग बनाना स्टार्ट करेंगे, फिर धीरे धीरे पार्ट भी इंडिया में बनने लगेंगे, फिर धीरे धीरे कंप्लीट असेंबली और कंप्लीट मैन्युफैक्चर भी इंडिया में होने लगेगा। अभी की कंडीशन ये है कि ये पार्ट्स ही इंडिया में मैन्युफैक्चर नहीं होते हैं, तो कंप्लीट इंडियन मैन्युफैक्चरिंग करने का कोई क्वेश्चन पैदा नहीं होता। हाँ, ये बात जरूर है कि लोग कोशिश कर रहे हैं और लोगों की कोशिश से ही पॉसिबल है कि 4-5 साल पहले तक हम ऐसा बोर्ड देखते थे तो हमें पक्का यकीन होता था कि हाँ ये एक फॉरेन मेड बोर्ड है, लेकिन अभी देखिए ये बोर्ड भी अगर कंपैरिजन करेंगे तो किसी भी मामले में इन बोर्ड से कम नहीं है। अभी मेन क्वेश्चन का रिप्लाई मैं देता हूँ कि अगर आपको T P A three double one six D two का बोर्ड लेना है तो किन चीज़ों को ध्यान में रखना है। सबसे नंबर वन चीज़ जो ध्यान में रखनी है वो है आपकी रिक्वायरमेंट, यानी कि आपको क्या चाहिए। आपको एक प्लेन बोर्ड चाहिए, आपको एक यूएसबी कनेक्टिविटी वाला बोर्ड चाहिए, आपको एक ऑडियो डैक वाला बोर्ड चाहिए, एक बटन कंट्रोल वाला बोर्ड चाहिए, या तो ऐसा बोर्ड चाहिए जिसमें सबवूफर फ्रीक्वेंसी कंट्रोल हो। तो तमाम तरह के वेरिएशन अवेलेबल हैं। मेरा अपना मानना है कि अगर आपके पास कनेक्टिविटी के ऑप्शन अवेलेबल हैं, यानी कि ब्लूटूथ रिसीवर है या मोबाइल से चलाते हैं या किसी और डिवाइस से चलाते हैं, तो आप कोई भी प्लेन वाला बोर्ड लीजिए, क्योंकि जब भी ब्लूटूथ वगैरह इस बोर्ड में ऐड किए जाते हैं तो थोड़ी मोड़ी नॉइज़ आ जाती है, क्योंकि ब्लूटूथ एक रेडियो डिवाइस है और रेडियो फ्रीक्वेंसी उससे जनरेट होती है। अनटिल डिज़ाइन बहुत ही सुपर है, थोड़ा मोड़ा डिस्टॉर्शन आ जाता है। दो अभी के जो लेटेस्ट बोर्ड है उसमें डिस्टॉर्शन बहुत ही कम है और जब आप सॉन्ग प्ले नहीं करते हैं तभी सुनाई देता है। सॉन्ग प्ले करते टाइम में ही सारा ब्लूटूथ का डिस्टॉर्शन चला जाता है। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि जितनी कनेक्टिविटी आपको चाहिए उतनी ही कनेक्टिविटी वाला बोर्ड लीजिए, क्योंकि बोर्ड में कनेक्टिविटी के ऑप्शन कम रहेंगे तो नॉइज़ कम रहेगी, तो उसका कॉस्ट कम रहेगा, बोर्ड का कॉस्ट कम रहेगा, तो आप आराम से उस बोर्ड को ले सकते हैं। ओवरऑल आप देख रहे हैं कि ये चार बोर्ड हैं, इन चारों बोर्ड्स में वही आईसी यूज़ की गई है। तो मेन चीज़ जो कंसर्न है वो हमारी आईसी। हाँ, ये बात ज़रूर है कि जो कंपोनेंट्स यूज़ किए गए हैं उनकी क्वालिटी और डिज़ाइनर के लेआउट पे भी ये डिपेंड करता है कि किस तरह की ऑडियो क्वालिटी आपकी आईसी देगी। यही मेरा दूसरा पॉइंट है कि आप बोर्ड लेते समय उसकी मैन्युफैक्चरिंग क्वालिटी ज़रूर देखें कि किस तरीके का बोर्ड बना हुआ है, किस तरीके का उसमें फ़िल्टर लगा हुआ है, किस तरीके की उसमें कॉइल लगी हुई है। अगर आपको अच्छी नॉलेज है तो डेटा शीट से भी आप कंपेयर कर सकते हैं कि डेटा शीट में क्या-क्या चीज़ें रिकमेंडेड हैं और बोर्ड में क्या-क्या चीज़ें यूज़ की गई हैं। इस बोर्ड में डेटा शीट में आप देखेंगे तो 10 मिली हेनरी की कॉइल यूज़ की गई है, लेकिन 10 मिली हेनरी की कॉइल के साथ हीटिंग आती है, इसीलिए जितने भी मैन्युफैक्चरर हैं वो अभी 15 मिली हेनरी की कॉइल यूज़ कर रहे हैं। कॉइल में भी कई टाइप हो सकते हैं, जैसे कि आप देख रहे हैं ये लो करंट की कॉइल है, काफ़ी अच्छी क्वालिटी नहीं है और लूज़ है, इसी वजह से इसमें हीटिंग हो जाती है। ये कॉइल हाई करंट्स की कॉइल है, ये फ्लैट वाली कॉइल है, ये लेटेस्ट वर्जन है, काफ़ी अच्छी कॉइल होती है ये। तो जिस तरीके का सामान आपके बोर्ड पे लगा रहेगा उसी तरीके की ऑडियो क्वालिटी आपको मिलेगी। थर्ड पॉइंट आपको ये देखना है कि आपके पास क्या चीज़ें अवेलेबल हैं। सपोज कीजिए कि आपके पास दो सैटेलाइट अवेलेबल हैं और एक प्लेन बूफर अवेलेबल है, यानी कि बेस रिफ्लेक्स टाइप का या सील्ड टाइप का। कितने वाट का स्पीकर आपके पास है, कितने वाट का वूफर आपके पास है। इन सारे बोर्ड्स में 25 वाट से लेके 50 वाट तक का सैटेलाइट यूज किया जा सकता है, 2 ओम से लेके 8 ओम्स तक का, डिपेंडिंग अपॉन पावर सप्लाई। दो इस बोर्ड में बोला गया है कि 100 वाट इसकी आउटपुट पावर है, लेकिन किसी भी बोर्ड में जो भी आउटपुट पावर बोला जाता है वो मैक्सिमम पावर होती है। नॉमिनल पावर को कह सकते हैं आप 60 या 70 परसेंट। तो 100 परसेंट अगर वूफर की आउटपुट इसकी है तो नॉर्मल वॉल्यूम्स पर आप जब भी सुनेंगे तो 20-30 वाट से लेके 60-70 वाट तक का वूफर आप सुनेंगे। इस वजह से जब भी आप इसमें वूफर यूज़ कीजिए, बेस्ट रिकमेंडेशन है कि आप 50 वाट का वूफर यूज़ कीजिए, तो आपको विदाउट डिस्टॉर्शन यानी कि बिना वॉल्यूम ज़्यादा किए अच्छा बेस मिलेगा। एक और कंप्लेंट बहुत ज़्यादा लोगों की आ रही है कि इन सारे बोर्ड्स का जो पॉइंट वन होता है यानी कि वूफर होता है वो एनफ बेस नहीं देता है जैसा कि हमारे होम थिएटर में होता है। तो इसके रीज़न कई सारे हैं। सबसे पहला रीज़न ये है, आपको जो भी वूफर यूज़ करना है कम से कम आप 4 ओम का वूफर इसके साथ यूज़ करें, तभी आप फुल पावर इससे ले पाएंगे। कि हम जो होम थिएटर यूज़ करते हैं उसमें फोर्थ ऑर्डर का सब वूफर यूज़ किया जाता है, जिसका कि बेस के लिए गेन बहुत ज़्यादा होता है और ज़्यादातर लोग इसके साथ प्लेन सबवूफर यूज़ करते हैं यानी कि बेस रिफ्लेक्स वाला। इस वजह से इसमें बेस आपको कम मिलता है। आप इसके साथ फोर्थ ऑर्डर का सबवूफर यूज़ करेंगे और बिकॉज अभी जो नए बोर्ड्स आए हैं उसमें फ्रीक्वेंसी एडजस्टमेंट भी दिया है, तो उसके हिसाब से फ्रीक्वेंसी एडजस्ट करके और गेन को मैच करके आप काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस इससे ले सकते हैं। फोर्थ और लास्ट लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इन बोर्ड्स को आपको लेते टाइम में देखना है।
आपको देख लेना है कि आपके पास किस तरीके की पावर सप्लाई है, आपके पास ट्रांसफार्मर है या एस एम पी एस है। अगर आप ट्रांसफार्मर वाली पावर सप्लाई से इन बोर्ड्स को चला रहे हैं तो बिल्कुल ही चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन इन बोर्ड्स का रिपल रिजेक्शन काफ़ी कम होता है अगर हम एनालॉग आईसीज के कंपैरिजन में देखें तो। रिपल रिजेक्शन का मतलब ये है कि पावर सप्लाई में जो भी रिपल्स आते हैं वो आपके स्पीकर में ना आने पाएँ। अगर वो रिपल्स आपके स्पीकर में आ गए तो आपको हमिंग के फॉर्म में सुनाई देंगे। इसलिए अगर आप ट्रांसफार्मर वाली पावर सप्लाई इसके साथ यूज़ कर रहे हैं तो काफ़ी अच्छा फिल्टरिंग कैपेसिटर यूज़ कीजिए। यानी कि 200 वाट का ओवरऑल बोर्ड है तो कम से कम 20,000 माइक्रोफैरेड का कैपेसिटर आपको यूज़ करना है, तभी आपको अच्छी पावर मिलेगी। और मैं आपको बताने वाला हूं कि एग्जैक्टली कितने वोल्ट और कितने एम्पियर का ट्रांसफार्मर आपको इन बोर्ड के साथ लगाना है ताकि आप इन बोर्ड से फुल पावर ले पाएँ। 16.5 वोल्ट का ट्रांसफार्मर इसके साथ लगाना है, यानी कि ट्रांसफार्मर में आपके 16.5 और 0 की वाइंडिंग होनी चाहिए, या तो 16.5, 0 और 16.5 की वाइंडिंग होनी चाहिए। 16.5 को आप जब एसी में कन्वर्ट करेंगे तो आपको 23.76 वोल्ट डीसी की पावर मिलेगी, जो कि इस बोर्ड के लिए एकदम ऑप्टिमम है। 12.5 एम्पियर का ट्रांसफार्मर आपको चाहिए। इसको कुछ आप ऐसे भी कर सकते हैं कि 16 वोल्ट का 225 वाट का ट्रांसफार्मर इसके साथ आप लगाएंगे तो सारा लॉस वगैरह मिलाने के बाद भी आपको 200 वाट की पावर मिलेगी। अब अगर आप S M P S power supply से इन बोर्ड्स को चलाते हैं तो आपको काफ़ी आराम रहेगा, क्योंकि जो भी छोटे कैपेसिटर इसमें लगे हुए हैं ये capacitor specifically S M P S power supply को ध्यान में रखते हुए लगाए गए हैं। और S M P S power supply आप यूज़ करते हैं तो कोई भी कैपेसिटर अपग्रेड की ज़रूरत आपको नहीं है, अनटिल किसी बोर्ड में बहुत ही छोटा कैपेसिटर लगा हो, जैसे कि ये वाला बोर्ड है इसमें 2200 का लगा है तो इसको तो अपग्रेड करना ही पड़ेगा। तो फ्रेंड्स ये था मेरा कुछ सजेशंस आपको कि अगर आप T P A three double one six D two का बोर्ड लेने जा रहे हैं मार्केट में तो क्या-क्या चीज़ें आपको लेने से पहले ध्यान रखनी है, ताकि लेने के बाद आपको कोई प्रॉब्लम ना क्रिएट हो कि मैंने ये कैसा बोर्ड ले लिया, ये अच्छा परफॉर्मेंस नहीं दे रहा है। सारी चीज़ें मैंने कवर कर दी हैं। फिर भी इस आईसी से रिलेटेड या इन बोर्ड से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हो, कोई क्वेरी हो आपकी, तो आप मेरे को कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं ज़रूर रिप्लाई करूंगा। इसी के साथ नेक्स्ट वीडियो तक के लिए friends, okay, tata and bye.